सुनसान सड़क पर व्यक्ति चल रहा हो और रात्रि का समय हो, मन में एक ही बात बारंबार आती है कि कुछ हलचल दिखती रहे, लोग देखते रहें, वाहन देखते रहें और उस हलचल से मन उजास पाता है। ये संबल प्राप्त करता है कि हाँ, कुछ लोग आसपास हैं। भीड़ भाड़ के साथ में भी व्यक्ति कई बार इसी वजह से सुरक्षित महसूस करने वाला होता है कि कुछ हलचल चहूँ और है, इसी वजह से घबराहट वाली बात नहीं है। ठीक इसी तरह से जब साढ़े सातवें का प्रथम प्रवास क्रम चल रहा हो, भागदौड़ लगातार बनी हुई हो, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा हो कि किस तरह स्थितियां जा रही है, इतनी जो नकारात्मक करने वाली स्थितियां हैं, इतनी जो उलझनों वाली अवस्थाएं हैं, वो आखिरकार हमको पहुंचा कहाँ रही है, वो आखिरकार हमारे लिए सम्यक स्तर पर क्या अवस्था देख रही है। इस एक स्पष्टता में व्यक्ति विशेष यही याद रखने वाला हो कि ऐसे क्रम में जब शनिदेव वक्री हो रहे हों, साढ़े सातवें का प्रथम प्रवास क्रम मीन राशि के महानुभावों को चल रहा है और जो शनिदेव वक्री हो रहे हैं वही चर्चा हम लेकर यहाँ उपस्थित हुए हैं। 29 जून से 15 नवंबर तक वो समय रहेगा जब शनिदेव वक्री रहेंगे। गौर कीजिए कि लाभ भाव के अधिपति द्वादश भावस्थ क्रम में और द्वादशेश होकर द्वादश भाव में अभी वर्तमान सिरे में गतिमान, और जब वक्री हो जाएंगे तो फलाफल के दृष्टिकोण से कई परिवर्तन की स्थितियां निकल कर आती है। जन्मकालिक आधार पर यदि शनिदेव वक्री हैं और अभी भी जब वक्री हो जाएंगे तो इन 135 दिनों में आप अपने लिए शुभता के संकेत देखने वाले हो सकते हैं। यदि जन्मकालिक आधार पर मार्गी हैं और अभी जब वक्री हो जाएंगे तो संघर्षों की नियत स्थितियां बढ़ती चली जाती है। इस एक प्रवाह बिंदु को अपने साथ आप बड़ी ही गहराई से बनाकर रखने की कोशिश करते चले जाइएगा। हम एक क्रिस्टल क्लियर अप्रोच के साथ में यदि इस डिस्कशन को आगे बढ़ाएं तो आप ये समझने वाले स्पष्ट रूपेण रहें कि आपके साथ में शनिदेव की वक्रगत स्थितियां जन्म से और अभी भी वक्री होंगे तो साढ़े सातवें के मध्य जो कामकाज अटक रहे थे उसमें एक रफ्तार निकल कर आ सकती है। आपको किसी प्लेस चेंज का सामना करना पड़ा, लगा कि क्या होगा, आप कितनी दुविधाओं के साथ में चलेंगे, परंतु वहां से भी सम्यक तौर पर एक सकारात्मक संकेत निकल कर आया। इस संकेत की आधारशिला के साथ में ही जीवन स्पष्टता को प्राप्त करता है, नकारात्मकता के बोध को लगातार हटाता चला जाता है। वही प्रक्रियाबद्ध चरण आप अपने साथ में यहाँ निरंतर लेकर चलने वाले होंगे। इसी के साथ में जो विदेश संबंधी कार्यों के साथ में जुड़े हुए महानुभाव हैं, आपके लिए कोई भी डॉक्यूमेंटेशन को रिलेट करता हुआ इशू एब्रप्ट बेसिस के साथ में डिस्टर्बेंसेस दे रहा था तो वहाँ से भी समाधान की प्रक्रियाओं को आप निरंतर तौर पर स्वयं के लिए देखने वाले हो सकते हैं। इस एक मूल धारा को अपने लिए आप अपनाकर ज़रूर चलिएगा।
ये भी याद रखिएगा कि जो आर्थिक भार बने हुए थे, जिस वजह से कुछ भी मैनेज नहीं हो पा रहा था या मैनेज कर भी रहे थे तो दूसरी जगह से भार बढ़ाकर हम एक तरफ की स्थितियों को लेकर चल रहे थे, वहां पर भी आपके लिए सुकून एवं संतुष्टि भरे क्रम निरंतर निकल कर आने वाले हो सकते हैं। मन के भीतर एक बात की स्पष्टता लगातार रखें कि आपको उलझनों से मुक्त होकर आगे की जीवन यात्रा को अपने साथ में लगातार जोड़ने की आवश्यकताएं रहेंगी। और वहीं इसी क्रमबद्ध सिरे के साथ में स्वयं को छोटी-छोटी बातों में उलझन के सिरों से मुक्त रखकर चलने का आप प्रयत्न करते चले जाइएगा। यानी कोई छोटी बाधा आई भी है तो उसको बहुत बड़े सिरे के साथ में और स्वरूप की स्थितियों में नहीं देखना है, सॉल्यूशन ओरिएंटेड बेसिस के साथ में ही कंसिस्टेंसी से अपनी जर्नी को इवॉल्व करने की रिक्वायरमेंट आपके लिए यहाँ पर रहने वाली रहेगी। एक और बात की स्पष्टता अपने साथ में बड़ी ही गहराई से अपनाकर चलने की आप कोशिश कीजिएगा कि गृहस्थ पक्ष की ओर से जो लगातार आपके साथ में घर्षण बने हुए थे उसमें ये समय सुधार के संकेत दे रहा है। पहले तो व्यक्ति घर से भी जूझ रहा और साथ ही साथ में कामकाज से भी, वहां अब एक रिलीफ निकल कर आ रही है। जॉब में एक्सेप्टेबिलिटी के नोट को इस टाइम में बनाकर रखिएगा। कई बार व्यक्ति को कुछ टारगेट मिलते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट मिलता है, हम सीखे हुए नहीं है, ये असंभव सा प्रतीत होता हुआ टारगेट है, क्या करेंगे, दे दिया गया है, शायद ये लोग जॉब के साथ में हमको रखना ही नहीं चाहते, ऐसी डेफिनेशंस दिमाग में निकल कर आती है। उन सारी स्थितियों को हटाइए, ये क्लियर करके चलिए कि इस अंतराल के साथ में संघर्ष करने हैं, संघर्ष से हर्षपूर्वक निखर कर जो आप आगे बढ़ेंगे, साढ़े साती के मध्य प्रवास क्रम की ओर कुछ ही समय के साथ जाने वाली स्थितियों में आप खुद को काफी हद तक एक अलग ताप की संतोषप्रद स्थितियों के साथ में लेकर चलते चले जाएंगे। व्यवहारिक दृष्टिकोण से इस बात को अपने भीतर तक उतार कर रखने की कोशिश आप कीजिएगा। ये भी देखें कि शनिदेव तीसरी दृष्टि से अपने नीचस्थ राशि स्थान को देख रहे हैं, तो धनागमन की स्थितियों के साथ में अभी भी थोड़ा सा डिलेड प्रोसेस रह सकता है, परंतु उससे हम कहीं पर भी स्लगिश नहीं होंगे, नेगेटिव नहीं होंगे। सातवीं दृष्टि जो षष्ठ भावस्थ क्रम के साथ में रहेगी, जो शत्रुवत स्थितियां पनपी हुई थी वो पूरे तरीके से हटकर आगे की यात्रा को और अधिक बेहतर क्रम के साथ में लेकर आती चली जाती है। कफ प्रधान प्रकृति के रोगों से, जैसा हमने पहले भी कहा, अत्यधिक सावधानी बरतिएगा। हालांकि शनिदेव की वक्री अवस्थाओं के साथ में व्यक्ति अपनी वर्किंग पोजीशंस को री एनालाइज कर सकता है। साल डेढ़ साल पहले कोई कामकाज की शुरुआत की, वहां से मुनाफा तो आ रहा है परंतु उस स्तर का नहीं, और जो लोन आदि ले रखे हैं उसमें कोई भी अभी तक अंतर नहीं आ पाया है, कोई विशेष स्तर पर उसको चुकाने की तरफ नहीं जा पाए, जो ईएमआई चल रही है अलग बात है, वहां पर भी आपके लिए अब रिलीफ की पोजीशंस कंसिस्टेंसी के साथ में रहने वाली हो सकती हैं। ये गौर कीजिएगा कि जो भी महानुभाव कंस्ट्रक्शन संबंधी अप्रोच के साथ में डिले फील कर रहे थे, उनके लिए भी अब पुनः एक तरह से फ्लॉलेस अप्रोच जो है कंसिस्टेंसी के साथ में सामने निकल कर आ सकती है। ये मूल आभा अपने साथ में आप बहुत ही भीतर तक गतिमान करके रखते चले जाइएगा।
एक प्रमुख निवेदन यहाँ आपसे ये भी करना चाहेंगे कि इस समय के प्रवाहमान क्रम के साथ में चलते हुए आप स्वयं को स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में किसी भी जल्दबाजी के साथ में देखने वाले बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। तत्पर गति के साथ में, त्वरित स्तर के साथ में हम स्वयं को निर्णय के साथ में नहीं लेकर चलें तो बेहतरी है। वहीं आध्यात्मिक परिप्रेक्ष्य के साथ में उन्नति है, इसलिए दूरगामी निर्णय की प्रक्रियाओं के साथ में आप रहेंगे, परंतु भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं। अब यदि शनिदेव मार्गी हैं जन्मकालिक आधार पर और अभी जब वक्रगत अवस्थाओं को प्राप्त करेंगे तो ये स्पष्टता निकल कर आती चली जाती है कि कुछ व्यवधान बढ़ सकते हैं। आप जहां खुद को बचाकर रखने का प्रयत्न कर रहे थे वहां से भी गिरने वाली अवस्थाएं सामने आ सकती है, संभलिएगा। हायर एजुकेशन के नोट के साथ में चलते हुए भी अटमोस्ट पॉजिटिविटी के फ्लॉलेस मेजर्स आपके साथ कंसिस्टेंसी के साथ में इवॉल्व होने वाले हो सकते हैं। ये मूल आभा भी अपने साथ में निक्षेपित करके रखने की आपको ज़रूरत रहेगी। मन के भीतर जो लंबे समय से उतार चढ़ाव की प्रक्रियाओं को देखते हुए कहीं ना कहीं नकारात्मकता भरे क्रम मौजूद थे, अब वो भी आपके लिए हटने की तैयारी हाल फिलहाल तो नहीं कर रहे, परंतु आप स्थितियों को समझने की तरफ आ पाएंगे। पारिवारिक जनों के साथ में कोई भी धोखे आदि की स्थितियां मिली है तो उससे अभी और अधिक आप संभल कर चलिएगा। इन चार महीने पंद्रह दिनों के अंतराल के साथ में उतार चढ़ाव की स्थितियों से स्वयं को थोड़ा सा संभाल कर आगे बढ़ने की ज़रूरत रहने वाली रहेगी, इसे बिल्कुल भी इनकार नहीं है। तो वहीं मन जिन भुलावों के साथ में लगातार खुद को परेशानियों पर देख रहा था, उससे हटकर भी ये यात्रा आगे बढ़ सकती है। मुख्य रूपेण मार्गी क्रम में शनिदेव जन्मकालिक आधार पर और अभी जब वक्री हो जाएंगे, मानसिक तौर पर यही स्पष्टता अपने भीतर तक रखने वाले रहें कि आपको अपने साथ में यहाँ समय बिताने की आवश्यकता रहेंगी। समाधान भीतर से निकल कर आएंगे, बाहर की तरफ से नहीं, बस ये याद रखिएगा। तो वहीं किसी को भी हमें शत्रु नहीं मानना है। लोग भले शत्रु मान रहे हैं हमें, परंतु हम इस बुलावे का शिकार बिल्कुल भी नहीं है। व्यक्तित्व की ये परिभाषा आप यदि अपनाकर चलते हैं तो ये समय स्थिरगामिता के बोध के साथ में आपकी यात्रा को और अधिक बेहतर प्रवाह दे सकता है। प्रथम प्रवास क्रम के साथ में आया हुआ वक्री अंतराल का ये स्तर विशेष जो शनिदेव के साथ में चलायमान है, महानुभाव जल्दबाजी में कोई भी निर्णय यहाँ लेने से बचें। 29 जून से 15 नवंबर तक के सिरे के साथ में लगातार स्वयं को हनुमंत आराधना के साथ में जोड़ना, दशरथ कृत शनि स्तोत्रम के पाठ के साथ में स्वयं के स्तर को लेकर चलना बेहतर। किसी भी रिलेशन के साथ में आप इवॉल्व हुए थे, उसमें कोई धोखे की स्थिति निकल कर आई है, बहुत ज़्यादा ये नहीं सोचें क्या हुआ कैसे हुआ। जीवन आगे बढ़ने का नाम है, रुकने का नाम नहीं है। बस इसी प्रवृत्ति को अपने साथ में आप उजागर करते हुए चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। ये एक स्पष्टता आपके समक्ष हम रखना चाहेंगे। तो ये था मीन राशि के महानुभावों के लिए शनिदेव के वक्री प्रभाव का पूरा ही चर्चा ब्यौरा। इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।